The mass and volume of a body are found to be, दो आपको चीज़ दी हुई है, ये आपको मास की वो दी हुई है और इधर आपको volume की दी हुई है। The maximum possible percentage error in density is, तो हमें मैक्सिमम पॉसिबल परसेंटेज Error निकालना है डेंसिटी में। तो सबसे पहले लिखेंगे formula, mass equal volume into density, ये होता है। सो एम अपॉन में वी इक्वल डेंसिटी हो गया। तो हमें परसेंटेज Error निकालना है डेंसिटी का, तो हमने लिखा ऊपर आता है ये वाला, मल्टीप्लाई में हंड्रेड इक्वल डेल्टा एम अपॉन में एम मल्टीप्लाई हंड्रेड। अब सोचने वाली चीज़ ये कि आप डेल्टा वी जो लिखोगे वो नीचे लिखोगे कि ऊपर लिखोगे। एरर्स में जब भी कोई भी चीज़ नीचे गिवन हो या कैसे भी गिवन हो, लेकिन आपको उसको लिखना ऊपर ही होता है। सो, ये जो आपको मास की जो डिजिट्स गिवन है, ये वाला होता है हमारा डेल्टा एम, ये हो गया एम, ये डेल्टा वी और ये वी। अब हमें क्या करना है, वैल्यूज़ को पुट करेंगे डेंसिटी के इक्वेशन में। डेल्टा एम कितना है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव, नीचे five multiply hundred plus multiply hundred, ऐसे गया, दो जीरो जीरो कट, ऊपर आया वन परसेंट, दो जीरो कट फाइव, तो जो हमारी डेंसिटी निकली वो निकली हमारी सिक्स परसेंट।